उधारण 3, एक वृत की तरिज्जा 5 cm है, तो केंद्र से 3 cm की दूरी पर इस्थित जीवा की लंबाई ज्याद कीजिए, हल, तरिभुज, O A C में हमारे पास दिया है, O A का मान हमें 5 cm और O C का मान दिया है हमारे पास 3 cm O C बराबर 3 cm है, तरिभुज O A C में O A बराबर 5 cm है और O C बराबर 3 cm है, पाइथा गोरस प्रमे, जब हम तरिभुज में पाइथा गोरस प्रमे, पाइथा गोरस प्रमे से हम जानते हैं कि विकर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन अधार का वर्ग, तो हमारे पास O A जो है विकर्ण है, तो विकर्ण का वर्ग, O A का वर्ग बराबर लंब का वर्ग होता है, तो पांच की घात दो बराबर O C का मान तीन है, तो तीन की घात दो धन, A C की घात दो, तो या A C की घात दो बराबर पांच की घात दो और तीन की घात दो, या AC की घाद 2 बराबर 5 की घाद 2 का मान 5 गुडित 5 25 होंगा रिन 3 की घाद 2, 3 गुडित 3 9 होंगा तो AC बराबर 25 में से 9 को घटाने पर हमें 16 पराप्त होंगा AC बराबर वर्ग का पक्षांतर करेंगे AC की गाद दो का पक्षांतर करेंगे तो यह वर्गुल 16 होंगा और फिर वर्गुल 16 का मान 4 गुणे 4 तो 4 जो है अपना वर्गुल से बहा निकलेंगा तो AC का मान अपना चार सेंटीमेटर हुआ अतहा जीवा जीवा ए भी जो है वो दो गुणा AC है और यहां पर जो हमने AC का मान निकाला है दो गुणी 4 सेंटीमेटर तो हमें प्राप्त होंगा 8 सेंटीमेटर इस तरह से हमने जीवा ए भी की लंबाई 8 सेंटीमेटर प्राप्त की यही सुधारन का हल होगा